तो ये रहे आपके सामने तीन ऐसे charcter combination जिसको आप यूज़ करते हो तो आपको ना ग्रैंड मास्टर जाने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। फर्स्ट charcter combination स्काइलर का होने वाला है एंड सेकंड charcter combination तासिया का है और जो थर्ड वाला charcter combination होने वाला है मैं वो आपको वीडियो के अंदर ही बताऊँगा।
You very chalak bro.
And third वाला charcter combination बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो Video का एंड तक ज़रूर देखना।
Yeah, yeah, yeah.
तो चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना देरी करे। तो फर्स्ट charcter combination हमारा स्काइलर का होने वाला था। तो सबसे पहले हमें ना उसमें पैसिव स्किल में लेना है एक मारो कैरेक्टर, then हमें लेना है मोको और उसके बाद हमें लेना है कायरोस कैरेक्टर। तो चलो अब इनके एक एक करके यूजेस के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपन ने लिया था मारो कैरेक्टर। तो मारो कैरेक्टर क्या करता है, किसी भी मार्क एनिमी पे अगर आप डैमेज करोगे और वो जितना दूर होगा ना उसको उतना ही ज्यादा डैमेज पड़ेगा।
Thank you.
And हमने सेकंड पैसिव स्किल में मोको कैरेक्टर ली थी। तो देखो मोको का सिंपल सा यूज है, जिस भी आप एनिमी पे एक भी गोली फायर करोगे तो उसके ऊपर है ना एक मार्क आएगा छह सेकंड के लिए। एंड मारो और मोको charcter combination तो पता ही है आपको, एक नंबर कॉम्बिनेशन है। एंड थर्ड स्लॉट में हमने लिया था कैरोस कैरेक्टर। तो कैरोस कैरेक्टर क्या होता है, आपको ना एक एक करके ईपी भी देता रहता है। एंड जब आपकी ईपी ना फुल हो जाए तो सामने वाले का है ना वेस्ट फाड़ने में उसको दो से तीन गोली लगती है बस। अब मैं ना इस charcter combination का पूरा का एक बार है ना आपको यूज दिखा देता हूँ। देखो मेरे सामने एनिमी आया जिसको एटी का एक शॉट पड़ा मारो और मोको की वजह से। अब देखो उसने ग्लू लगाई तो मैंने स्काइलर मार दिया, वो जैसी पीछे गया मेरे पास एक और स्काइलर था, फिर मैंने वापस मारा, उसके बाद मैं उसको आराम से यहाँ पे फिनिश कर देता हूँ। उसको डैमेज देखो सिक्सटी थ्री, सेवेंटी, सेवेंटी का डैमेज आ रहा था। अब देखो इस वाली क्लिप में भी देखो मेरे सामने टावर पे एक बंदा बैठा था, तो सबसे पहले मैं स्काइलर मारता हूँ और जैसे ही वो बंदा मुझे दिखता है मैं उसको थोड़ा बहुत यहाँ पे डैमेज दे देता हूँ, बट वो बंदा वापस ग्लू लगा लेता है पीछे जाके। तो मेरे पास एक और स्काइलर चार्ज था, तो मैं जैसे ही वापस फेंकता हूँ वो बंदा ओपन में आता है और मैं उसको आराम से यहाँ पे एक से फिनिश कर देता हूँ।
असला हम भी रखते हैं पहलवान।
इस सीजन देखो मैं ना ज़्यादातर तो यही charcter combination के साथ खेलने वाला हूँ क्योंकि ये मुझे मस्त लगता है। अब देखो सामने देखो यहाँ पे एक ग्लूअर लगी थी, मैंने स्काइलर फेंका, मुझे कंफर्म नहीं था कि बंदा है या फिर नहीं है। अभी देखो जैसे ही बंदा दिखता है भाई मैं उसको आराम से यहाँ पे फिनिश कर देता हूँ। वो दूसरे बंदे से फाइट ले रहा था, अब दूसरा वाला बंदा मुझे डैमेज तो देता है, बट मेरे पास देखो वहाँ पे स्काइलर था तो मैं सबसे पहले स्काइलर फेंकता हूँ और जैसे ही वो बाहर आता है एक से सेवेंटी का उसको पड़ा भाई। मोको और मारो कैरेक्टर भाई एक नंबर है, एक से सेवेंटी का डैमेज
अरे समझ गए भाई समझ।
कैसे भाई आज तक आपने दिया है क्या कभी, बताना एक बार कमेंट सेक्शन में। ये charcter combination उन लोगों के लिए बेस्ट होने वाला है जो कि लॉन्ग रेंज में खेलते हो, उनको थोड़ा शॉर्ट रेंज में थोड़ा मतलब कच्चे हैं ये समझ लो, या फिर उनका ना लो एंड डिवाइस है। अगर आप लो एंड डिवाइस में भी लॉन्ग रेंज से खेलते हो तो आप ये वाला charcter combination लेके खेल सकते हो, एक नंबर है भाई ये charcter combination. तो चलो फिर अपन बढ़ते हैं अपने तासुया charcter combination की तरफ। तासुया कैरेक्टर के साथ हमें सबसे पहले पैसिव स्किल में लेना है लुकेटा कैरेक्टर और सेकंड स्लॉट में हमें लेना है एंटीनो एंड then third में हमें लेना है शाइनी कैरेक्टर। तो चलो अब एक एक करके इनके यूजेस के बारे में भी बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमने लिया था पैसिव स्लॉट में लुकेटा कैरेक्टर, जिसका मेनली यूज यही है कि आप ना जब भी दो किल कर लोगे अपने मैच में तो आपको पचास तक की शील्ड पॉइंट ये प्रोवाइड कर देता है, वो भी पूरे मैच के लिए।
अच्छा।
एंड हमने ना सेकंड पैसिव स्लॉट में ना एंटीनो कैरेक्टर लिया था एंड एंटीनो भी आपको है ना स्टार्टिंग से ये ना आपको शील्ड पॉइंट प्रोवाइड कर देगा तीस का, एंड वो शील्ड पॉइंट भी पूरे मैच के लिए रहेगा।
ठीक है।
एंड हमने ना थर्ड पैसिव स्लॉट में शाइनी कैरेक्टर लिया था, जिसका यूज़ ये है कि जब भी आप अपनी ना एक्टिव स्किल यूज़ करोगे तो ये आपको 40 का शील्ड पॉइंट प्रोवाइड करेगी, वो भी पाँच सेकंड तक। एंड इसका कूल डाउन टाइम है ना टेन सेकंड है। इन सब के साथ साथ आप है ना वेस्ट वाली चिप भी आती है ना, जो अपन को ट्वेंटी शील्ड पॉइंट प्रोवाइड करती है। अगर आप वो भी लगा लोगे तो आप है ना कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको टोटल कितनी शील्ड पॉइंट प्रोवाइड हो जाएगी। इस charcter combination को आप अगर लेके खेलते हो तो भाई सामने वाला एनिमी तो पागल ही हो जाएगा। भाई सोलो में तो ये Best character combination होने वाला है। अगर आप है ना हार्ड को रशर हो तो भाई आपके लिए ही है ये charcter combination. वैसे तो ये सीएस में यूज़ होता है, बट आप है ना इसको br rank पे भी यूज़ कर सकते हो। हाँ डुओ या फिर स्क्वाड में यूज़ मत करना, वो इतना यूजफुल नहीं होगा जब। बट अगर आप ना सोलो खेल रहे हो और ऊपर से आप है ना फुल मतलब रश करके खेलते हो तो भाई आँख बंद करके इस charcter combination के साथ जाओ भाई, एक नंबर charcter combination होने वाला है आपके लिए। एंड हाँ एक चीज मैं बताना भूल गया, आप है ना पेट में ना रॉकी पैट लेके जाना है इस charcter combination के साथ। रॉकी पैट आपको पता ही है, जो आपकी एक्टिव स्किल होती है उसका कूल डाउन टाइम है ना कम कर देता है दस परसेंट के आसपास।
आप कहाँ थे ज्ञानी बाबा?
तो अब इस charcter combination के साथ मैं आपको गेम प्ले भी करके दिखा देता हूँ कि इसको कैसे यूज़ करना है और कहाँ पे यूज़ करना है। देखो अभी मैंने जैसे यहाँ पे आता हूँ, मैं देखो बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाता हूँ, बट मैं अपनी सबसे पहले एक्टिव स्किल यूज़ करता हूँ एंड then उस वाले बंदे को मैं दो गोली मार देता हूँ। उसके बाद वो बंदा वापस ग्लू लगाता है, उसके बाद मैं उसको वापस डैमेज देता हूँ। एंड अभी के टाइम पे देखो वो बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुका था, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे दिमाग लगाता हूँ, यहाँ पे ऊपर चढ़ता हूँ और उस बंदे को दो गोली मारता हूँ एंड उसके बाद जैसे ही एक और गोली मारता हूँ वो बंदा फिनिश हो जाता है। उस बंदे को लगता है कि मैं ना आगे से आऊँगा, बट मैं थोड़ा दिमाग लगा के पीछे से मार देता हूँ। अभी लास्ट के देखो दो ही बंदे यहाँ पे बचे होते हैं, जिसको मैं ना एमपी से थोड़ा बहुत डैमेज देता हूँ। अब देखो उसका ना थर्ड पार्टी हो रही थी क्योंकि उसको ना नीचे वाला बंदा भी मार रहा था और ऊपर से भाई मैं उसकी ग्लू पे ग्लू तोड़े जा रहा था, तोड़े जा रहा था। अब जैसे ही वो ओपन में आता है मैं उसको वापस बहुत ज़्यादा डैमेज दे देता हूँ। अभी देखो वहाँ से ना नीचे से तो पैक कर लेता है, बट ऊपर से ग्लू वॉल हट जाती है, तो मैं उसको आराम से यहाँ पे फिनिश कर देता हूँ। एंड इसके बाद देखो मेरी वन we one की फाइट थी। एंड अभी देखो मेरी नोटिस करो आप ये चीज़ शील्ड पॉइंट देखो भाई मेरी पूरी आधी एचपी के बराबर तो मेरी शील्ड पॉइंट ही है। मतलब उस बंदे को कम से कम मुझे 300 से भी ज़्यादा का डैमेज देना पड़ेगा और मैं उसको ना क्लोज में आने नहीं देता। मैं उसको सबसे पहले नेड करता हूँ एंड उसके बाद सेकंड नेड करता हूँ तो वो आराम से फिनिश हो जाता है। और इसी के साथ हमारे इस charcter combination के साथ पहला गेम ही भूया हो जाता है। एंड इस वाली क्लिप में देखो यहाँ पे ना सामने की तरफ बंदा रहता है, तो सबसे पहले मैं तासिया यूज करता हूँ और उसको थोड़ा बहुत डैमेज देता हूँ, उसके बाद वो बंदा फिनिश हो जाता है। उस बंदे को देखो वो बंदा मेरी शील्ड पॉइंट ही खत्म करता रहेगा, उतने में तो वो बंदा खुद ही खत्म हो गया। एंड इसके बाद मैं ना इसकी पेटी वगैरह लूट रहा था, उतने में एक और बंदा आता है डबल वेक्टर लेके, उसके बाद तो भाई उसको क्या ही तो रेड नंबर पड़ता है, मतलब मजा आ जाता है। तो अब बढ़ते हैं हमारे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट charcter combination की तरफ, जो कि होने वाला है लास्ट एंड फाइनल हमारा के charcter combination. भाई br rank की पुश की बात आए और के कैरेक्टर ना ऐसा तो हो ही नहीं सकता।
बात तो सही है।
तो के charcter combination के साथ सबसे पहले हमें पैसिव स्लॉट में लेना है Kairos character and second passive slot में लेना है हमें लूना कैरेक्टर एंड लास्ट वाले पैसिव स्लॉट में हमें लेना है फोर्ड कैरेक्टर। तो चलो फाइनली इनके यूजेस के बारे में भी अपन बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपन ने लिया था पैसिव स्लॉट में कायरोस कैरेक्टर। तो कायरोस कैरेक्टर के बारे में अपन ने देखो वीडियो में पहली बात कर ली, तो उसके बारे में बात नहीं करते। एंड हमने सेकंड स्लॉट में लिया था लूना कैरेक्टर। लूना क्या करती है, जो भी आप मतलब किसी भी गन से फायर करोगे तो आपका पांच या ऐसे कुछ परसेंट है ना बढ़ा देती है रेट ऑफ फायर।
क्या बात कर रहे हैं?
एंड सामने वाले का रेट ऑफ़ फायर तो उतना का उतना ही होगा बट आपको थोड़ा बहुत एडवांटेज मिलता है लूना कैरेक्टर से। और अगर आपके पास इवोस गन है ना तो भाई एक नंबर आपका ये कॉम्बिनेशन बैठेगा। जैसे आपके पास मान लो एम टेन है ईवो या फिर एम पी फोर्टी है तो उसके साथ अगर आप लूना यूज़ करते हो तो भाई साहब एनिमी कब मरेगा आपको पता ही नहीं लगेगा। एंड वो लोग तो लूना को डेफिनेटली यूज़ करना जिनके पास है ना गन स्किन है ही नहीं। एंड लास्ट वाले स्लॉट में हमने लिया था फोर्ड कैरेक्टर फोर्ड कैरेक्टर आपको जब भी डैमेज पड़ जाएगा ना, आपको कुछ सेकंड के अंदर वो तीस एचपी प्रोवाइड कर देता है।
अच्छा।
जो कि आपको किसी भी है ना वन वी फोर या फिर मतलब थोड़ा ऐसी सिचुएशन आती है ना, उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। एंड अगर आप सोलो खेल रहे हो तो आप ना फोर्ड की जगह पे मीशा का यूज़ भी कर सकते हो। मीशा भी बहुत ज़्यादा यूजफुल होती है। यहाँ देखो, मैं जैसे ही अंदर आता हूँ, एक बंदा आता है जिसको मैं थोड़ा बहुत डैमेज देता हूँ और वो मुझे डैमेज बैक कर देता है तगड़ा वाला। और अभी देखो, मैं एक बार मेरी आप ना एचपी पे नज़र मारो। भाई, यहाँ पे देखो मेरी एचपी कितनी जल्दी जल्दी बढ़ रही है। ये सब हो पा रहा है एक तो के की वजह से एंड मैंने फोर्ड ले रखा है उसकी वजह से। अभी देखो, मैं जैसे ही आगे जाता हूँ, यहाँ पे कायरस का यूज़ देखना कितना प्यारा होता है। जैसे वो बंदा अंदर की तरह होता है, उसको एक आध गोली में मारता हूँ भाई, उसका वेस्ट का पूरा का पूरा फट जाता है। एंड यहाँ पे देखना अभी मुझे फोर्ड कैरेक्टर कितना मदद करेगा। मैंने अभी तक एक बार भी इससे फाइट लेते हुए मैडी नहीं मारी। अभी देखो यहाँ पे ये जैसी मुझे खिड़की पे दिखता है, मैं इसको आराम से यहाँ पे फिनिश कर देता हूँ। यहाँ पे मेरी एचपी देखो, उसने मुझे डैमेज दिया बट मेरी एचपी देखो कितनी जल्दी जल्दी बढ़ रही है के और फोर्ड के चक्कर में। तो ये थे हमारे तीन ऐसे कैरेक्टर कॉम्बिनेशन जिसको अगर आप यूज़ करते हो तो आपको ना ग्रैंड मास्टर जाने में हेल्प होगी। ऐसा नहीं कि आप यूज़ करोगे तो आप भाई मतलब ग्रैंड मास्टर ही चले जाओगे बिना गेम प्ले या फिर बिना किसी मतलब टिप्स एंड ट्रिक्स के। तो तो ये चीज़ तो देखो इंपॉसिबल है बट आपको है ना कैरेक्टर स्किल एक हद तक ही सपोर्ट कर पाता है। जैसे मान लो आप है ना रैंक पुश कर रहे हो तो आपको 20 परसेंट ही हेल्प करेगा कैरेक्टर स्किल बाकी जो भी 80 परसेंट है वो आपको एक तो डिवाइस पे होता है, आपके गेम प्ले पे, आपके माइंडसेट आपके स्ट्रेटेजी वगैरह पे डिपेंड होता है अस्सी परसेंट बीस परसेंट हाँ कैरेक्टर स्किल बहुत ज़्यादा मदद करती है। और अगर आप है ना इन तीनों कैरेक्टर स्किल में से कोई भी यूज़ नहीं कर रहे, आपकी खुद की एक अलग से है, आप अगर चाहते हो कि नेक्स्ट वीडियो में मैं आपकी कैरेक्टर स्किल लूँ तो है ना डेफिनेटली एक कमेंट कर देना। एंड हम है ना टू के सब्सक्राइबर के बहुत ज़्यादा करीब है, जो भी न्यू आ रहा है प्लीज़ एक सब्सक्राइब कर देना। एंड अगर आप ना इस वीडियो के यहाँ तक पहुँच चुके हो तो आपने डेफिनेटली लाइक भी कर ही दिया होगा। तो बस यही थी आज की वीडियो, कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बता देना। और जो आपके सामने वीडियो आ रही है वो उसमें ना हमने rakus भाई, के एस भाई और उत्कर्ष भाई के कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के साथ गेम प्ले किया था, तो आप जाके वो भी देख सकते हो। मैं आपको लिख के दे सकता हूँ कि आपको इस वाली वीडियो से ज़्यादा उस वाली वीडियो में मजा आएगा, तो याद से देख लेना। तो मैं मिलता हूँ आपको ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।
खत्म।